तो स्टार्ट करते हैं कर्टेनसे तो कर्टेन में यूज कर रही हूं जो मेरे पास सारी थी इन कलर्स की तो औरंज और रेड का मैंने यूज किया है मतलब मरून समझ दीजे मरून टाइब की सारी है तो उनका यूज़ करके मैंने एक curtains बनाये हैं और उसके बाद मैं ये जो yellow shade में जो सारी है उसका यूज़ करके ये इस type का look दे रही हूँ curtains को और आप इसमें कोई भी light color की सारी ये दुपट्टे का use कर सकते हैं और फिर मैंने एक छूड़ी सी टेबल में red कपड़ा बिचा कर उसके ओपर माता की चुनरी लगाई है अब मैं decorate कर रही हूँ जो artificial flowers की garland आती है उनसे और ये मेरे पास रखी हुई थी दिवाले के टाइम पर पर्चस की थी तो उस टाइम की रखी हुई थी तो उससे अब मैं ये डेकोरेट कर रही हूँ तो इससे और भी अच्छा लोग आएगा और माता की चौके से जाने की बात है तो जितने जादा हम flowers का use कर सकें उतना ही खूबसूरत लगेगा और एक गार्लेन मैं ये पीछे के साइट से भी लगा रही हूँ क्योंकि इसके आगे जो है वो माता की जुमूरती है तो उसकी डेक्ट पीछे ये गार्लेन लगे होगी तो और भी अच्छा लोग देगा तो अब मैं कलश में कुछ mango leaves रखके उसमें ये सीरफल रख रही हूँ तो ये भी काफी auspicious माना जाता है और अब मैंने चौकी रख दिया और उसके ऊपर कलश रख दिया है और उसके बाद मैंने कुछ flowers से वहाँ पर decoration की हुई है अब मैंने आपसे शेयर भी मान जाते है ये लिडिया देक्राइशन के लिए यूज़ किए जाते हैं और भी सब्सक्राइशन ěतो थाड़न के बातारना के लिए बना जाते हैं तो जब मूर्ती हम रखेंगे यहाँ पे तो तभी यह ड्रेस भी बिनाया जाएगी और इस ड्रेस मतलब यह किस तरह से बनी है यह दिखने के लिए आप मेरी मद्द इनलौ का जो चैनल है कांती नौटियाल नाम से उनके चैनल में जाकर आप देख सकते हैं कि कैसे किस तरह से यह ड्रेस बनाई गई है तो जैसा कि आप देख सेते हैं कि बिल्कुल जीरो बजट में और मतलब सारा घर पर ही था कुछ भी मतलब मैं ऐसे लाई नहीं हूँ तो इतना मतलब एजी ली और बहुती सुन्दर सा डेकोरेशन आप कर सकते हैं घर पर ही आप चाहे तो इसमें आप लाइटनिंग करना चाहें तो वह भी कर सकते हैं बहुत ही खूबसूरत लगता है उसमें भी और कुछ प्लांट्स वगेरा आपके हां हो तो वह भी आप यहां पर यूज कर सकते हैं और वीडियो के लास्तक बने रहने के लिए आपका दिल से धन्यवाद और आप सभी को नवरात्र की बहुत बहुत शुब कामना है